नमस्कार, हमारे चाइनल हिंदू रिच्वल्स में आपका स्वागत है वहाँ बिखेरना, अपने वस्त्र तथा ग्रीह को ठीक प्रकार से सजा कर न रखना ये समाने शिष्टाचार के विपरीत बाते हैं खासी चिंक तथा जमाई के समय मुख को ढख लेना चाहिए दूसरों के मुख के समीप, मुख ले जाकर बाते करना भी अशिष्टता का परिचायक है चलते समय मार्ग में पड़े, ठोकर लगने योगे कंकड, काटे या ऐसा कोई पदार्थ हो जिससे दूसरे को कश्ट हो सकता है, उससे हटा देना चाहिए रोगी, भार लिये हुए व्यक्ति, इस्त्री, छोटे बालक, व्रिध, किसी सवारी पर बैठे व्यक्ति तथा अपने से श्रेष्ट के लिए मार्ग छोड़ देना चाहिए गुरु जनों के आगे नहीं चलना चाहिए, मार्ग में आनावश्यक तोड़ना नहीं चाहिए, और ना इस प्रकार सातियों के साथ चलना चाहिए, जिससे दूसरे यात्रियों को बाधा पड़े देव वीग्र, मुर्तिया, गव या पूजय पुरुष को सदा अपने से दाहिने रख कर चलना चाहिए, मार्ग में मंदिर या मुर्ति मिले तो उसे मस्तक जुका कर ही आगे बढ़ना चाहिए, इसी प्रकार शास्त्रों ने यात्रा में चिन स्थानों में जीस समय जाना मन नहीं जाना चाहिए, संध्या के समय भोजन आदी शास्त्रों ने वर्जित कर रखे है, प्रतियक जातियों माच्रम के लिए जो निश्चित आचार है, उनहीं का पालन शिष्टाचार है, इसी प्रकार पीता, पुत्र, भाई, बेहन, आदी संबंधियों के लिए शास्त्र में जो आचार है, उसी का लुगमन करना छिष्टाचार है, इसी प्रकार के अपडेट्स लेते रहने के लिए, हमारे चैनल हिंदू रिचूर्स को सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन को लिक करना ना भूले, धन्यवाद.